सो फ्रेंड्स, आज के हमारी इस वीडियो का पहला वर्ड होगा डिफेम। डिफेम मतलब बदनाम करना। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। तुम मुझे सबके सामने क्यों बदनाम कर रहे हो, इसे इंग्लिश में बोलेंगे why are you defaming me in front of everyone. Why are you defaming me in front of everyone, यानी तुम मुझे सबके सामने क्यों बदनाम कर रहे हो। इसका एक और एग्जाम्पल होगा who is trying to defame me, मुझे कौन बदनाम करने की कोशिश कर रहा है। Who is trying to defame me, यानी मुझे बदनाम करने की कोशिश कौन कर रहा है। इन दोनों एग्जाम्पल से हम समझते हैं कि डिफेम यानी बदनाम करना। नेक्स्ट वर्ड होगा एम्बियंस। एम्बियंस मतलब माहौल या वातावरण। इसको एग्जाम्पल समझते हैं। I like the ambience of this restaurant. I like the ambience of this restaurant, यानी मुझे इस रेस्टोरेंट का माहौल पसंद है। सपोज करो आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो, वहाँ का माहौल वातावरण आपको बहुत पसंद आता है, तो आप अपने दोस्त से कह रहे हो कि I like the ambience of this restaurant, यानी मुझे इस रेस्टोरेंट का माहौल पसंद है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, इससे और अच्छे से समझ पाएंगे हम। It feels good to spend a few days in such ambience, ऐसे माहौल में कुछ दिन बिताना अच्छा लगता है। It feels good to spend a few days in such ambience, यानी ऐसे माहौल में कुछ दिन बिताना अच्छा लगता है। इन दोनों ही एग्जाम्पल से हम अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि एम्बियंस मतलब माहौल या वातावरण। नेक्स्ट हमारा वर्ड होगा आउटकम। आउटकम मतलब नतीजा या परिणाम। यह आपने भी सुना होगा, काफ़ी इजी वर्ड है। आउटकम मतलब परिणाम या नतीजा। एग्जाम्पल समझते हैं। I don't know what the final outcome will be, मुझे नहीं पता अंतिम परिणाम क्या होगा। I don't know what the final outcome will be, यानी मुझे नहीं पता अंतिम परिणाम क्या होगा। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। We are waiting to hear the final outcome of the election. जो इलेक्शन हुए हैं उसके हम फाइनल, जो उसका अंतिम परिणाम है सुनने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। हम चुनाव के अंतिम परिणाम के सुनने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। We are waiting to hear the final outcome of the election. तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि आउटकम यानी कि नतीजा या परिणाम। नेक्स्ट वर्ड होगा अनईजी। अनईजी मतलब बेचैनी। इसको एग्जाम्पल समझते हैं। I am feeling uneasy, I am feeling uneasy, मुझे बेचैनी हो रही है। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल होगा there is no need to feel uneasy, बेचैन होने की कोई ज़रूरत नहीं। There is no need to feel uneasy. तो इन दोनों एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं अनईजी मतलब बेचैनी। नेक्स्ट वर्ड होगा प्रवोक। प्रवोक मतलब उकसाना या भड़काना। ये आपने ज़रूर पढ़ा होगा, कहीं सुना होगा प्रवोक। इसको एक प्यारे से एग्जाम्पल से समझते हैं। If you provoke the dog it will bite you. If you provoke the dog it will bite you. अगर तुम कुत्ते को भड़काते हो या भड़काओगे, if you provoke the dog, अगर तुम कुत्ते को भड़काते हो तो ये तुम्हें काट लेगा। It will bite you. If you provoke the dog it will bite you. अगर तुम कुत्ते को भड़काओगे तो वो तुम्हें काट लेगा।
नेक्स्ट एग्जाम्पल होगा इसका, she said it deliberately to provoke me. उसने जानबूझकर ऐसा मुझे भड़काने के लिए कहा। तो किसी ने कुछ ऐसा कह दिया जिससे मुझे बुरा लगा, तो मैं उसे कह रहा हूँ कि she said it deliberately, यानी उसने ऐसा जानबूझकर किया टू प्रवोक मी, मुझे भड़काने के लिए। तो इन दोनों एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं कि प्रवोक मतलब उकसाना या भड़काना। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स सेबोटाज। सेबोटाज मतलब तोड़फोड़ करना, नाकाम करना। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, तोड़फोड़ के कारण फैक्ट्री में लगी आग। इसको इंग्लिश देखते हैं, the fire at the factory was caused by sabotage. The fire at the factory was caused by sabotage, यानी तोड़फोड़ के कारण फैक्ट्री में लगी आग। तो हम इजीली समझ सकते हैं कि सेबोटाज मतलब तोड़फोड़ करना। इसकी एक और हिंदी है नाकाम करना। इसका भी एग्जाम्पल देखते हैं, are you deliberately trying to sabotage this project. क्या तुम जानबूझकर इस प्रोजेक्ट को नाकाम करने की कोशिश कर रहे हो। Are you deliberately trying to sabotage this project. क्या तुम जानबूझकर इस प्रोजेक्ट को नाकाम करने की कोशिश कर रहे हो। तो इन दोनों एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं कि तोड़फोड़ करने के लिए भी हम सेबोटाज का यूज़ कर सकते हैं और नाकाम करने के लिए भी। नेक्स्ट होगा friends right here. Right here मतलब यहीं पर, इसी जगह। इसको एग्जाम्पल से देखते हैं, I saw her sitting right here. मैंने उसे यहीं बैठे देखा था। I saw her sitting right here, मैंने उसे यहीं बैठे देखा था। तो आपने किसी लड़की को कहीं बैठे देखा था, आप किससे कह रहे हो कि I saw her sitting right here, मैंने उसे यहीं बैठे देखा था। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, right here where we are standing, इसी जगह जहां हम खड़े हैं। Right here where we are standing, right here where we are standing, यानी इसी जगह जहां हम खड़े हैं। नेक्स्ट होगा फ्रेंड ड्यूरेबल। ड्यूरेबल मतलब टिकाऊ या स्थायी। एग्जाम्पल से समझते हैं, the box is made of tough durable plastic. Box कठिन टिकाऊ प्लास्टिक से बना है। The box is made of tough durable plastic, यानी कि जो बॉक्स है वो कठिन और टिकाऊ प्लास्टिक से बना है। नेक्स्ट होगा रिजिस्ट। रिजिस्ट मतलब विरोध करना, रोकना। तो इसके एग्जाम्पल देखते हैं, it is vain to resist, विरोध करना बेकार है। It is vain to resist यानी विरोध करना बेकार है। एक और एग्जाम्पल होगा इसका, who could resist an offer like that, इस तरह के ऑफर का कौन विरोध कर सकता है। Who could resist an offer like that. तो इन दोनों एग्जाम्पल समझते हैं कि रिजिस्ट मतलब विरोध करना। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स इनॉर्मस। इनॉर्मस मतलब बहुत बड़ा, विशाल। इनॉर्मस मतलब बहुत बड़ा, विशाल। एग्जाम्पल से देखते हैं, he lives in an enormous house, वो एक बहुत बड़े घर में रहता है। He lives in an enormous house. तो हम किसी लड़के के बारे में बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि he lives in an enormous house, वो बहुत बड़े घर में रहता है। एक एग्जाम्पल और होगा, there is an enormous garden before his house, उसके घर के आगे यानी उसके घर के सामने एक बहुत बड़ा बगीचा है। There is an enormous garden before his house. तो इन दोनों एग्जाम्पल से हम अच्छे समझ सकते हैं, इनॉर्मस मतलब बहुत बड़ा है, विशाल। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स स्ट्रगल। स्ट्रगल आपने भी सुना होगा, लोग कहते हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत स्ट्रगल किया। स्ट्रगल मतलब संघर्ष, संघर्ष करना। एग्जाम्पल देखते हैं, keep up the struggle till you succeed. Keep up the struggle till you succeed यानी कामयाब होने तक संघर्ष करते रहो। Keep up the struggle till you succeed, कामयाब होने तक संघर्ष करते रहो। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, they were They were poor and had to struggle for a living. वे गरीब थे और उन्हें जीने के लिए संघर्ष करना पड़ता था। They were poor and had to struggle for living. तो हम किसी के बारे में, किसी परिवार के बारे में बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि दे वर पुअर, वे गरीब थे, and had to struggle for a living, और उन्हें जीने के लिए संघर्ष करना पड़ता था। तो ये दोनों ही प्यारे से एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं कि स्ट्रगल यानी संघर्ष करना। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स रीजनेबल। रीजनेबल मतलब उचित, वाजिब। तो एग्जाम्पल देखते हैं, the price of this used car is reasonable. जो पुरानी कार का जो प्राइस है वो रीजनेबल है, उचित है, ठीक है। तो कोई पुरानी कार खरीद रहे हैं हम, किसी ने उसका प्राइस बताया, हमें कीमत बताई, तो हम उसकी कीमत सुन के कह रहे हैं कि the price of this used car is reasonable, यानी कि जो कीमत है इस पुरानी कार की वो ठीक ठाक है, उचित है। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स, इसका एक और एग्जांपल है, I think your demands are perfectly reasonable. मुझे लगता है आपकी मांगें पूरी तरह से उचित हैं, ठीक हैं। I think your demands are perfectly reasonable. मुझे लगता है आपकी मांगें पूरी तरीके से उचित हैं, ठीक हैं, ठीक ठाक हैं। तो फ्रेंड्स आप अच्छे समझ सकते हो कि रीजनेबल मतलब ठीक ठाक, उचित या वाजिब। नेक्स्ट होगा, सॉरी फ्रेंड्स इतना ही है आज की वीडियो में। सो फ्रेंड्स ज़रूर बताना आज की वीडियो में बस इतना ही। ज़रूर बताना आपको आज की वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है इसी तरह की वीडियोस और भी बनाने की। और वैसे हम इस चैनल पर ज़्यादातर जो वीडियोस बनाते हैं वो मूवी से रिलेटेड बनाते हैं। हम मूवीज़ में जो सबटाइटल्स यूज़ होते हैं उन्हें एक्सप्लेन करके आपको बताते हैं कैसे आप अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ करके इनको अपनी इंग्लिश अच्छे से बोल सकते हो। हमने अभी कुछ ही टाइम से ये वीडियोज़ बनानी शुरू करी हैं जो कि वोकेबलरी पर हैं। वर्ड मीनिंग है, ये हमने इसलिए की है क्योंकि आप भी जानते हो और मैं पहले भी अपनी वीडियो में कह चुका हूँ कि अच्छी इंग्लिश बोलना, पढ़ना, लिखना तीनों ही सिचुएशन में अगर आप अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हो, लिखना चाहते हो, पढ़ना चाहते हो, इन तीनों सिचुएशन में आपकी जो वोकेबलरी है वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। आपको वर्ड्सों का पता होना चाहिए, उनकी मीनिंग पता होनी चाहिए, तभी आप अच्छे से इंग्लिश लिख भी पाओगे, पढ़ भी पाओगे और बोल भी पाओगे। सो फ्रेंड्स इसी तरीके से अगर आप और वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह की वीडियोज़ हम रेगुलर अपलोड करते रहते हैं। And thank you so much for watching this video friends.